कि दमश्कार डॉक्टर पात्रो आज मैं आपको कुछ प्रिकॉशिंस बताना चाहता हूं कि पोस्ट कोविड कोविड तो हो रहा है पोस्ट लॉक्डाउन पोस्ट लॉक्डाउन में क्या प्रिकॉशिंस लेनी हैं यह बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं चलिए हम घर से पड़े गई किस तरीके से साफ सफाई रखना है फिर भी मैं आपको कहना चाहते हूं क्योंकि कोशिंस बहुत पूछे जाते हैं अगर हम घर पे हैं तो हमें क्या-क्या साफधानिया वरतनी चाहिए सबसे पहला चीज है आप एक दूसरे के प्रती कम से कम क्योंकि एक दूस आप घर के जो नॉब्स हैं डॉर नॉब्स हैं या टीवी का रिमोट है या आप मुबाइल फोन इस्तमाल करते हैं ऐसे बहुत सरे चीजें जो इस्तमाल करते हैं कोशिस करें जो कम से कम इस्तमाल हो कम से कम हैंडलिंग हो और आप डॉर नॉब्स वगरा जो भी करते हैं आप साब कर सकते हैं आप एक साब कर सकते हैं याद रखेगा बहुत ऐसे भी इंसिदेंट्स चोटी मोटी होते हुए पता चला कि आप सानिटाइजर जो आलकोहल बेड़ उसको लेकर आप किचन तक पहुंच जाते हैं उससे आग पकड़ने का बहुत जादा रिस्क होता है त कोई फायर यूज करें याद रखे जब तक आप घर के अंदर हैं आप अपनी हाथों को साबोन लिक्विड सोप से यूज कर सकते हैं उससे बहतर होगा अब आ जाता है कुछ लोग कहते हैं कि हमारे हाथों में बहुत बुरा असर पढ़ा है विल्कुर जितने बार आप यूज की ज़ियादा आपको बुरा असर पढ़ा हें तो अब दस्ताने प्हनिए इसड़ खुशर बीचाने आते हैं ऐसम्माइघ से जब दस्ताने आते हैं ज्यरूर प्हनिए लग यह ज़रूर याद रखें कि आप अगर चीजें हैंडल कर रहे हैं और ब्यूदे जाने वाले हाथ को लेके ना क्या मूँ पे आंखों पे मत लाइएगा कोशिस कीजिए कि आप ठैक्टिस करिए कांसिशली कि मैं अपनी हाथ को फेश पे ना लाऊं अब आता है वेज़िटेबल्स जब घर पे वेज़िटेबल्स आती हैं बाहर से आप कोशिस करें एक बकेट में गरम पानी हो दूसरे बकेट में गरम पानी और हल्दी डाल दें जब आप भी वेजेटेबल्स मार्केट से लाते हैं तो गरम पानी के अंदर बूम जब आप गरम पानी के अगया जाते हैं जिस चीज अपकर रखना एंदो अधर के लिद केंद कर पानी के अइक सबस्कście-दोट है अपने बेसिन पर उसे दो दें, ये हो गया सही तरीका वेजटेबल को क्लीन करने का, प्लास्टिक की चीजें, मेटल की चीजें जो आती हैं, या तो कोल ड्रिंग्स लाते हैं, या ऐसा कोई भी चीज लाते हैं, वो साबून से अराम से दो जा सकता है, लिपिट सोक यूज कर जो भी चीज बाहर से लाएं और सीधे आपने फ्रीज में डाल दिये, ऐसे ना करें, कोशिस करें से क्लीन करें और क्लीन करके फ्रीज में लखें, अब आज आता है, और क्या कर सकते हैं, गर के अंदर गलब्स और मास्क भी यूज करना चाहिए, देखिए, मास्क की और नहीं है, तेंग फिट की दूरी रखें, कुछ दिन के लिए अलग-अलग सोना पड़ सकता है, अलग-अलग पलग यूज करें आप, कपड़े कम से कम आप कोशिस करें कि लूज कपड़े पहने, टी शर्ट या पुर्ता को ऐसे उपर से उतारना पड़ता है, वो ना कर साथा लाइट वाले कपड़े यूज करें कि जो अराम से अब धोया जा सके, अब आ जाता है बाहर जब जाता है, जहां तक बात है कि जो यूटेंसिल्स हो गया, छूरी हो गई, कैंची हो गया, किचन के अंदर जो यूज होते हैं, जो आप यूज करते हो उसको गर्म पान करते हैं, तो डेली उसको दो दिया करें, गर्म पानी से डिटोल में दोहो के, यह हो गया आपका घर की काम, अब आजाते हैं कपड़े, कोसिस करें कि बहुत सारे कपड़े और वाशिंग मशीन से ड्रायर के साथ आ जाता है, बहुत बढ़िया बात है, जिसके पास वाशिं पे होता है, तो आप जो भी कपड़े सुखाते हैं, कोसिस करें बालकोनी में, जहां पे ग्रिल लगी हो, उस जगह पे आप फैन चला के सुखा दीजिए, हवा से सूख जाए, और जैसे मैंने कहा, कम से कम लाइट कपड़े यूज करें, ताकि पानी की बर्बादी ना हो, बाहर जाने की बात है, पोस्ट लॉकडाउन के बाद देखो, आप लोगों को दिरे-दरे चौकरना होना पड़ेगा, आदत दिलाने का मतलब यह नहीं है कि आप लापरवा हो जाओ, जैसे सडकों पे लिखा होता है, थोड़ी सी आपकी ध्यान हटी, दुगट न घटी, इ हांदे हाथ जोड़के, हाथ जोड़के सीधे मूँ के अंदर ना ले जाएं, ऐसे हाथ जोड़के करें, नमबर वान, नमबर टू, मास्क मस्ट है, एन नाइटी फाइग मास्क जो होते हैं, वो मेडिकल परसनल्स के लिए ज़रत है, या जो परसनल्स बहुत नजदी की एर अपरज़ पहने ज़्याज़ लेकिन उनको पिल करना ज़रूरी है, पिर आजाता है, आपको दस्ताने पहननी च masterpiece, लिए ज़रूरी है, आपको साफ करने लगते हैं, आप कोई इंफेक्षन की चांसेशES भी होता है, जो बहरexisting की की छिय बितकती है, हाँते यह जोड़ी नहीं है लेकिन आप अगर दस्ताने पहने पहने लेकिन आप उसको भी सेनिटाइज करना पड़ेगा क्योंकि आप बहुत सारे जगह बाहर पकड़ने लगते हो लेकिन याद रखें जब आप बाहर जाते हैं बहुत जादा सापधानी वरतनी पड़ेगी भीड म या भीड वाले इलाकों को आप अवाइड करें भीड मचाने से अवाइड करें दूरी रखें अगर ज्यादा भीड है तो आप आज यह आती आवस्यत ना हो तो जरूर अवाइड करें ऑफिस जाते हैं तो भी आपको सोचल डिस्टेंसिंग करना ही पड़ेगा कोसिस करें से जह भार बार जब मुबाइल आप यूज करते हैं तो आप कान पर लगा लेते हैं कोसिस करें उसको वाइस में बात करें या आप एडर प्लक्स में लगाएं और बार बार उसे ना चूएं मोबाइल को इसी पर रखें ज़रुरत ना पढ़ने पर कॉल करने की कोशिस ना क करें कॉल रिसीव करें अब आ जाता है ऑफिस में जब जाते हैं आप की पैड यूज़ करते हैं आप दो रौप यूज़ करते हैं आप बहुत सारे चीज़ें ऐसे हैं जहां पब्लिक प्लेसेस में बहुत लोगों की हाथ लगती है उन जगों पर अगर हो सकता है एक सैनिटाइजर स्प्रेय रखें नौपे स्प्रेय करें थोड़ी दे रुखें फिर उसको खोलें और फिर अपने आपको भी सैनिटाइज करें एक यह एक यह करें दूसरी हैं जब आप की बोर् करें और क्रीम करने का मजलब ने की पूरी प्रिकोसें लें की बोड के ओकर आप पानी ना डाल दें की बोर्ड कराब हो जाएगी उसको भी आप जिस जिस एडिया से से तुड़ी तुड़ी सपे करके क्लीन करें सबसे बहतर होगा अगर आप हैंड से टच करें ज्यादा ब पर सर रख लेते हैं ऐसे में आपको पता नहीं कितनी लोगों ने स्टेबल को छुआ होगा इन सब चीजों को ध्यान रखें और अगर पब्लिक प्लेसेस में कॉमनली यूजव ग्लासेस हैं कप्स हैं ऐसे चीजें या जूज ना करें अब आ जाता है और क्या प्रिकॉसें लेना है बाहर घर से बाहर निकले और घर से जब बाहर से घर आते हैं तो जो कपड़े पहन के गए हो बहुत लाइट कपड़े जैसे मैंने का बहुत लाइट अब आज आता है क्या और प्रिकॉसें लेने चाहें फिर से कहता हूँ अब आपके लिए जो बाहर लेने के समान जो हो जाएगा अपनी पर्स अपनी कार्ड होल्डर्स ऐसे जो चीजें होती है जो एसे ही लेके जाएं दूसरा आप क्यास के जगा इलक्ट्रोनिक पेमेंट के कोसिस करें क्योंकि क्या सेंडलिंग होगा तो उसे कॉंटामिनेशन हो सकती है गलब्स मास्क इतियादी इतियादी में सबसे इंपोर्टन चीज होता है मास्क और सैनिटाइजर यह यूज करें घर का ही खाना लेके जाएं और घर का खाना आप खाएं किसी और का कप और क ग्लासेस यूजना करें, घर के अपनी समान यूज करें, अपनी कपड़े यूज करें, अपनी हैंड करचिफ रखें, और अगर आपको कोई चदरें या कुछ लेना पड़ता है तो खुद की रखें और कोशिस करें, जितना से जितना उससे कॉंटामिनेशन ना हो, अब आता आपकी तगड़ी तब बनेगी, जब आप नियमित रूप से, अच्छे से पिया करें, पानी अच्छे से पिया करें, फूट्स खाएं और कोई भी वाइटमिन्स आप खा सकते हो, और आयूस के लिखी भी कुछ इम्मेन बूस्टर्स मिल रही है, तो आप उसे फ्लाइ कर सकते हैं, या या अलोपिती के वाइटमिन्स ले सकते हैं, या बहतर है कि आप फूट्स खाएं, घर की ही खाना खाएं, आप कोई भी गाढ़िन्स को ना जाएं, गाढ़िन्स अवाःड करें, घर के अंदर गैढ़िन्स ना करें, घर में जितना से जितना काम लोग आएं, होठी सासापे हैं, उतना अच्छा है,बिस बमात फीन अछिए। दूट्र भी एदिक्ने स्वर सभूनि को बिटन यही चीज ट्राफिक नियम बताया जाते हैं कि अपने गाड़ी में भी आप थोड़ी दूरी बढ़ते हैं और अगर बाइक में जाते हो तो एक अकेला बाइक में जाओ यह आप से कहा गया अब आजाते हैं किसे ज्यादा द्यान देना चाहिए घर में अगर आपके बुजर् रखें ताकि घर के अंदर उनसे कोई भी मिलने जाए वो दूरी वरते हैं मास्क पहरें उनसे मिलने से और उन्हें प्यार जाता है उनको केर लें अगर वो डाइविटिक हैं हाट पिशेंट हैं या कोई दवाईया खा रहे हैं जिसे उनकी इमनिटी पे असर आ रही हो तो बहुत ज़्यादा साफदान लखें उन्हें बहार लेके ना जाएं अगर वो बहार जाते हैं तो उनको बालकोनी तक रखें या घर के आंगन तक रखें और ध्यान रखें उन्हें जब घर के आंगन तक लेके जा रहे हैं आप तो आस-पास पूरी तरह से देखें कि भीड झाल झाल